आपने मुगलों का एक कुरूर बादसा देखा होगा औरंग जेब, उसका नाम सुना होगा और कोई मुसल्मानों में सब्वे मुसल्मान परिवार अपने पुत्र का नाम औरंग जेब नहीं रखता औरंग जेब सबसे कुरूर मुगल बादसा था और अंगजेब ने एक कर लगाय था उसका नाम है जजियाकर आज कॉंग्रेस भी अपने मिनिफेस्टो में जजियाकर की बात करती है यह जजियाकर क्या है जो उन्होंने बराशत टैक्स की बात की है जो को मोधी जी कहते हैं कि वराशत का सम्मान होना चाहिए वरासत का सम्मान ही है कि हम आयोध्या में राम मंदिर के निर्मान के लिए पांसो वर्सों से लगाता रांदोलन करते रहे लाखों हिंदू उसके लिए सहीद हुआ ये वरासत का ही सम्मान है कि आज हम लोग आए हैं हमने सिंधिया परिवार को मेरे पीठ के द्वारा हमारे परंपरा के द्वारा इसलिए सम्मान दिया गया क्योंकि उस समय अफगानों के हमलों को सिंधिया परिवार ने उस समय उसको धकेल करके भारत की सीमा के बाहर करने का काम किया था हम सिंधिया परिवार को इसलिए सम्मान दे रहे हैं राजमाता के प्रती अप्यार सरदा का भाव इसलिए है क्योंकि राजमाता का पूरा जीवन इस समाज के लिए इस देश के लिए था राम जनम भूमी के लिए था और राम जनम भूमी के मुवमेंट को जीरों से सिखर तक पहुँचाने में उन्होंने अपना पूरा योगदान दिया था और इसलिए हम सर्दा के समय वरासत का ही सम्मान है यही है विरासत का सम्मान